Hello everyone, hello everyone, good evening everybody. Am I audible to each and everyone? Am I audible to each and everyone? Is audibility absolutely fine? We are live now. This is Mohit here and welcome to the Testbook guys. सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, कंफर्मेशन देंगे। सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, कंफर्मेशन दो यार। Is audibility absolutely fine to each and everyone? चलिए, सो गाइस आज आप देख रहे हो मेरे पीछे कोई क्वेश्चन अवेलेबल नहीं है, राइट राइट सर। सो जैसा कि मैंने आप लोगों को बता के भी रखा था, आज है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर और ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर के दिन मैंने आपको बोला था कि बेटा पीछे आप जितने भी बच्चे सीबीटी टू के लिए तैयारी कर रहे हो SSc je के लिए, तो मैं पहले तो आपको बताना चाहता हूं, जब से SSc je 2023 के अंदर सीबीटी टू का पैटर्न चेंज हुआ था, मैं आप लोगों के लिए सीबीटी टू की क्लासेस भी पैरेलली लेके चल रहा था। अगर आप देखोगे यूट्यूब पर मैंने आप लोगों को क्लियर, ये प्लेलिस्ट है SSc je CBT 2 की, और इसमें देखोगे आप मैंने अभी तक टोटल 56 वीडियोस यानी कि 56 डेज से कंटिन्यूअसली मैं आपके लिए SSc je CBT 2 की क्लासेस ले रहा हूं। जब आपका सीबीटी वन का पेपर नहीं हुआ था उसके पहले से ही मैंने लेना चालू कर दिया था और आज छप्पन दिन हो चुके हैं अट्ठाईस नवंबर तक, क्लियर। तो 56 डेज यानी कि अप्रोक्सीमेटेड आप दो मंथ मान सकते हो, यानी कि मैंने अक्टूबर में भी आपका एग्जाम, आप अक्टूबर में भी मैंने आपके लिए क्लासेस ली थी और सितंबर में भी मैंने आप लोगों के लिए क्लासेस ली थी, राइट। चलिए, तो अब आज ऐसा क्या था इस शाम को चार बजे की मैंने आपकी क्लास नहीं ली, तो मैं बताना चाहूंगा आपको इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर कि भाई आज मैंने आप लोगों को, आपको पता है कि चार दिसंबर को आपका एग्जाम है, राइट, बिल्कुल सही बात है। अब जो बच्चे सीबीटी टू की क्लास यूट्यूब में देखते थे उन लोगों को पता ही है कि उन्होंने ये प्लेलिस्ट देखी होगी, इनमें से मैक्सिमम वीडियोस देखी होंगी। और हमारा सीबीटी टू का एक बैच था जिसको बूस्टर लाइव बैच बोला था इलेक्ट्रिकल का, वो भी हमारा खत्म होने की सिचुएशन पे या खत्म ऑलमोस्ट हो ही गया है, वन, एक आध लेक्चर उसका बचा हुआ है हमारा, ठीक है, तो वो भी अब हमारा खत्म हो गया। तो पेड बैच में भी हमने सीबीटी टू की क्लासेस को बहुत बेहतर तरीके से एंजॉय किया। अब बात आती है आपका पेपर है चार दिसंबर के दिन। अब अगर आपका पेपर चार दिसंबर के दिन है तो भाई तीस तारीख यानी कि थर्टी नवंबर यानी कि कल एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख को मैं क्या करने वाला हूं आपके लिए, ये मुझे आपको बताना है। तो बेटा एक तारीख को, दो तारीख को और तीन तारीख को, इन तीन दिन लगातार मैं आप लोगों के लिए लाइव मॉक टेस्ट लेके आने वाला हूं, यानी कि लाइव मॉक पेपर लेके आने वाला हूं। क्लास के अंदर ही यहीं पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। ये लाइव मॉक पेपर बहुत ही डिफरेंट टाइप के होंगे, तीन बेहतरीन मॉक हम लोग सॉल्व करेंगे क्लास के अंदर। कब? एक तारीख को, दो तारीख को, तीन तारीख को, ठीक है सर। तो एक दो तीन को हो गया। मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा, पहली बार पेपर ऐसा हो रहा है तो उस टिप्स को भी आप साथ में लेते हुए जाएं कि कैसे आपको एग्जाम अटेम्प्ट करना है, वो भी मैं आपको तीन तारीख को बताऊंगा। कैसे अपने माइंडसेट को कंट्रोल करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और एक सबसे लास्ट बात, एक दो और तीन को आपको क्या करना है ये तो मैंने आपको बता दिया है, लेकिन कल है तीस तारीख यानी कि थर्टीएथ ऑफ नवंबर, कल आपको क्या करना है? तो गाइस थर्टीएथ ऑफ नवंबर यानी कि तीस तारीख को आप लोगों को अपने सारे सब्जेक्ट्स को बेहतर तरीके से रिवाइज कर लेना है। अगर मान लीजिए आपने सारे सब्जेक्ट्स को अभी रिवाइज किया हुआ है, सारे फॉर्मूलाज या सारी चीजें आपकी रिवाइज की गई हैं, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप मेरी इन सारी क्लासेस की पीडीएफ को एक बार गो थ्रू कर सकते हो मेरे टेलीग्राम चैनल से। इन सारी पीडीएफ को आप गो थ्रू कर सकते हो मेरे टेलीग्राम चैनल से। सारी पीडीएफ भी टेलीग्राम चैनल में अवेलेबल है विद डेट मेंशन्ड है।
और तो 30 तारीख को आप कैसे भी करके तैयार रहें 1 2 3 के लिए मॉक टेस्ट के लिए, ठीक है। अब आती है मॉक टेस्ट में यही लाइव ही लूंगा। अब आती है बात 29, आज आपको क्या करना है, तो आज मैं अपनी तरफ से माय 100 क्वेश्चंस आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूं टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ के फॉर्म में। उन 100 के 100 क्वेश्चंस को आप लोगों को अपने लेवल पे सॉल्व करके देखना है और ट्राई करें कैलकुलेटर वो वाला यूज करें जो हमको SSC je देने वाला है, उसी कैलकुलेटर का उपयोग करके ही उन क्वेश्चंस को सॉल्व करें। तो ये मैं आपको एक ऑफलाइन तरीके से एक 100 क्वेश्चंस का एक बंच दे रहा हूं, ये माय स्पेशल क्वेश्चंस, इनको सॉल्व करिए आप लोग बेहतर तरीके से, ठीक है। तो ये आज का मेरा सेशन था जो मैंने आपको बताया। तो आज जो टास्क दे रहा हूं उसको कंप्लीट कर लो। कल 30 तारीख है, 30 तारीख को बढ़िया तरीके से अपना रिवीजन कर लो। कोई लाइव नहीं आऊंगा मैं, कोई क्लास नहीं होगी 30 तारीख को। 1 तारीख को मॉक में मिलेंगे, टाइमिंग सेम वही जो हमारी शाम को 4 बजे रहती है उसी टाइम में उनको मिलने वाले हैं, ठीक है। चलिए, so thank you very much. अच्छा, टेलीग्राम चैनल दे देता हूं, जो बच्चे टेलीग्राम पे अवेलेबल नहीं है उनको टेलीग्राम चैनल दे देता हूं ताकि उनको पीडीएफ मिल जाए। पीडीएफ आपको जस्ट इस क्लास के बाद 2 मिनट के अंदर अंदर मिलने वाली है, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल आपको दे देता हूं। तो ये आपका टेलीग्राम चैनल है गाइस, इसको बढ़िया तरीके से ज्वाइन कर लीजिएगा। यहीं पर आपको भी पीडीएफ मिलेगी, आराम से उसको सॉल्व करिएगा। कोई ऐसा बच्चा जिसका मान लीजिए वो मेरी क्लास अटेंड करता हो ये वाली, लेकिन अभी इसका इस बार इसका सीबीटी वन नहीं निकला हो, तो वो भी इस क्वेश्चन को जरूर ट्राई करिएगा, ठीक है। अच्छा, एक और अनाउंसमेंट देना है आप लोगों को। 4 दिसंबर को SSC je का पूरा इतिहास खत्म हो चुका हो 2023 का, और 6 दिसंबर के दिन से, 5 नहीं क्योंकि 5 को हमारे इलेक्ट्रिकल के बच्चों का पीजीसीआईएल का एग्जाम भी है, 6 दिसंबर से दिन डेडिकेटेड शाम को 4 बजे, क्लियर, 4 पीएम 6, 6 दिसंबर को, सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को शाम को 4 बजे से डेली हम लोग मिलने वाले हैं SSC je 2024 के लिए, ठीक है। तो SSC je 2024 के लिए डेडिकेटेड मैं मिलने वाला हूं आप लोगों को बेहतरीन तरीके से, बिल्कुल एकदम उसी तरीके अंदाज में हम चीजों को करेंगे जिस अंदाज में अब एसएससी ने अपने बिहेवियर को बदल लिया गया है 2023 के अंदर, ठीक है। तो 2024 के लिए SSC je का डेडिकेटेड पंच मेरी तरफ से आपके लिए अवेलेबल रहेगा शाम को 4 बजे से, क्लियर है। चलिए, तो अभी तो SSC je CBT 2 वाले बच्चे मॉक अपने मेरे साथ रहेंगे 1 2 3 तारीख को, आप लोग भी सब रहेंगे। 30 तारीख को आप अपना कल रिवाइज करिए, there is no class today, अपना सेल्फ अपने आप को टाइम दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, और आज मेरा ये टास्क कंप्लीट करिए, ठीक है। चलिए, so thank you very much, bye bye, take care and love you.